Hello guys, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? तो आज मैं शेयर करने वाली हूँ बहुत ही टेस्टी और बहुत ही इजी सेम फली की मिक्स वेज रेसिपी, जो बहुत ही आसानी से बन जाएगी और इसे खाने वाले स्वाद नहीं भूल पाएंगे। तो आप भी मेरे जैसे ट्राई कीजिए, मेरे तरीके से बनाइए, आपको बहुत पसंद आएगी। चटपटी और बहुत ही मज़ेदार डिश बनने वाली है। तो हम चलते हैं रेसिपी की तरफ। सबसे पहले मैं थोड़े से तेल में पहले सारी सब्जियों को फ्राई कर लूँगी। डीप फ्राई नहीं करना है, मीडियम फ्राई करेंगे। सेम फली को इसलिए भी तलना है क्योंकि उसमें जो है कड़वाहट आती है और फ्राई करने के बाद जो उसमें सिमसिमाहट और कड़वाहट चली जाती है। तो आप पहले, मैं पहले यहाँ मटर फ्राई कर रही हूँ। सेम प्रोसेस से सेम को भी मैं फ्राई कर लूँगी। इसे इस बात का ध्यान रखें कि ये सेम जले नहीं और ना ज़्यादा डीप फ्राई करना है, मीडियम फ्राई कर लेंगे सेम को। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन प्रेस करना ना भूलिए ताकि न्यू वीडियो न्यू रेसिपीज़ आप तक ज़रूर पहुंचे। और वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा। देखिए सेम का जो कच्चापन होता है वो निकल चुका है और सेम अच्छे से फ्राई हो चुका है। इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे। सारी सब्जियां फ्राई होने के बाद यहाँ मैंने पैन में एक बड़ा चम्मच तेल डाला है और इसके लिए उसके बाद मैंने लिया है सरसों, काली सरसों हो तो आप वो ले सकते हैं। एक टेबल स्पून ज़ीरा लिया है और एक तेज़पत्ता लिया है बड़ा, और साथ ही मैंने दो लाल खड़ी मिर्चें ली हैं। आप चाहे तो काली सरसों का भी यहाँ यूज़ कर सकते हैं, बाकी पीले सरसों का स्वाद अच्छा आता है इसलिए मैंने पीले सरसों का यूज़ किया है। अच्छे से इसको तड़कने देंगे, लाल मिर्ची को भी तड़कने देंगे। उसके बाद फिर मैं डालूँगी प्याज। दो बड़े साइज़ के प्याज मैंने चॉप करके रखे हुए हैं। प्याज को लाइट ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। रेसिपी अगर आपको पसंद आती है तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइए, मुझे आपके कमेंट्स का बहुत इंतज़ार रहता है। प्याज लाइट ब्राउन हो चुके हैं। इसके बाद टू टेबलस्पून अदरक और लहसुन का पेस्ट ऐड करूंगी और इसे तब तक फ्राई करना है जब तक इसके अंदर की स्मेल ना चली जाए। उसके बाद मैं पिसे हुए मसाले ऐड करूंगी। पिसे हुए मसाले में मैंने लिया है स्वाद अनुसार नमक लिया है और ये टू टेबलस्पून कश्मीरी लाल मिर्च, एक टेबलस्पून हल्दी और ये गरम मसाला और टू टेबलस्पून धनिया पाउडर। मसालों को एक मिनट चम्मच से चलाते हुए फ्राई कर लेंगे। मसाला फ्राई होने के बाद मैं इसके अंदर ऐड करूंगी थोड़ा सा पानी और इसे स्लो फ्लेम पर ढककर पकाना है थोड़ी देर के लिए। दो मिनट होने के बाद हम इसे चेक करेंगे, तब तक इसका लिड लगा देंगे।
दो मिनट होने के बाद चेक करना है, मसाले अच्छे से पक चुके होंगे। ये देखिए, इसमें से बहुत अच्छी खुशबू आने लगी है। अब साथ ही साथ मैं इसके अंदर ऐड कर दूँगी कटे हुए टमाटर दो बड़े साइज़ के और साथ में दो हरी मिर्च कट करके। अच्छे से इसे भी पकाना है मसाले के अंदर। थोड़ी देर चम्मच हिलाते हुए इस टमाटर को भी बिल्कुल नरम कर लेंगे मसाले में। उसके बाद ढक्कन लगा देंगे। एक से दो मिनट के होने के बाद टमाटर देखिए एकदम मसाले में पक चुका है। और अब मैं इसके अंदर ऐड करने वाली हूँ सब्ज़ी, जो सब मैंने पहले ही फ्राई कर ली थी। सारे सब्जियों को ऐड करने के बाद अच्छे से भूनना है ताकि मसाले के अंदर हमारी सब्ज़ी बिल्कुल मिक्स हो जाए और अच्छी खुशबू आने लगे। बिल्कुल लास्ट स्टेज पे हम इसके अंदर ऐड करेंगे कसूरी मेथी, जिसको मैंने क्रश नहीं किया है, साबुत ही मैंने ऐड किया है और साथ ही थोड़ा सा गरम मसाला पाउडर ऐड कर देंगे। सब्ज़ी गरम मसाला ये किंग ऑफ किचन मस गरम मसाला है, बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। आप भी उसकी और गार्निश में थोड़ा धनिया डाला है मैंने। अब मैं ऐड करूँगी एक गिलास भर के पानी और आधे गिलास और डाल दूँगी क्योंकि सब्जियाँ अच्छे से पकनी भी चाहिए। अच्छे से इसको भी चलाने के बाद लिड लगा देंगे और जब तक कुक करेंगे जब तक सब्जियाँ अच्छे से नहीं पक जाती। तैयार है एकदम टेस्टी और डिलीशियस रेसिपी। आप भी मेरे तरीके से ज़रूर ट्राई कीजिए और मुझे कमेंट सेक्शन में बताना ना भूलिए। कीप सपोर्टिंग गाइस एंड आपको मेरी वीडियो कैसी लगती है ये भी ज़रूर बताइए। अल्लाह हाफिज़।